Hey everyone, this is me Nidhi Gupta, your English coach, and I welcome you all to Sankalp Bharat Foundation YouTube channel. आज हम लोग क्या करेंगे? आज हम लोग करेंगे error detection and correction की एक्सरसाइजेस एंड समझेंगे कि ये जो पैराग्राफ एडिटिंग की एक्सरसाइज है ये इतनी टफ क्यों लगती है और किस तरीके से इसको सॉल्व करना है। ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं होगी, 30 मिनट्स में आज हम लोग ये टॉपिक समझने की कोशिश करेंगे। तो पैराग्राफ एडिटिंग नाम कहाँ से आया मैम? पैराग्राफ एडिटिंग का मतलब हो गया किसी पैराग्राफ को एडिट करना। तो आपने देखा होगा न्यूज़पेपर में जो एडिटर्स होते हैं, आर्टिकल्स जो लिखते हैं, उनको हम लोग एडिटर बोलते हैं। लेटर लिखते हो ना टू द एडिटर, हाँ ये वही वाला एडिटिंग है। तो एडिटर का काम होता है आपके लिखे हुए किसी भी चीज़ को या जिसने भी लिखा है उसको एडिट करना, चेक करना, मिस्टेक्स निकालना, रेक्टिफाई करना, करेक्शंस करना, राइट। तो वही चीज़ आपको सिखाई जा रही है। तो अगर आप फ्यूचर में मास कम्युनिकेशन करना चाहते हैं, न्यूज़ फील्ड में, राइटिंग फील्ड में जाना चाहते हैं, कंटेंट राइटिंग में जाना चाहते हैं, तो आपको एडिटिंग आनी चाहिए। मतलब कि ग्रामर आपकी इतनी सॉलिड होनी चाहिए कि वहाँ पर किसी भी पैराग्राफ में, किसी भी सेंटेंस में कोई भी मिस्टेक हो वो आप बता पाओ। कैसे करेंगे मैम? अगर आपको पैराग्राफ एडिटिंग आती है, error detection अगर आपने बचपन में अच्छे से सॉल्व किया है, 10th में सीख लिया है, तो आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा, फिर तो आपको कुछ नहीं करना, तो वही आपको सीखना है। तो चलो दूर की बातें बाद में, फिलहाल तो हम लोग क्या करेंगे, अपने बोर्ड एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो 10th में आपके बोर्ड एग्जाम में क्या एरर एडिटिंग आती है वो मैं आपको आज सिखाऊंगी। रेडी हैं सब लोग? सो, अभी देखो क्या करते हैं, आपको रूल्स बताने से पहले मैं चाहूँगी कि आप लोग मुझे बताएं आपको कितनी समझ है एरर एडिटिंग की, पैराग्राफ एडिटिंग की, राइट। तो क्या आप पैराग्राफ एडिटिंग सॉल्व कर पाते हैं, एक्सरसाइजेज आपको करनी आती है या नहीं? तो 10 सेंटेंसेस आपके सामने रहेंगे और आपको मुझे उन 10 के 10 सेंटेंसेस के करेक्ट आंसर देने हैं। जहां भी आंसर नहीं दोगे ध्यान रखना, जब अभी नेक्स्ट अभी वीडियो में ही आगे जब आपको सिखा रही होंगी वहीं पे फोकस करना और उस चीज़ को अपने सॉल्व कर लेना। 10 सेंटेंसेस आप लोगों के लिए रेडी हैं सब लोग? चलो शुरू करते हैं। तो आपके पास में एक एक करके सेंटेंसेस आएंगे बच्चों और आपको मुझे उनका करेक्ट आंसर देना है। तो आपके सामने पहला सेंटेंस आ रहा है बच्चों और आपको मुझे बताना है कि इस सेंटेंस में आपको क्या मिस्टेक दिखाई दे रही है। जो मिस्टेक है वो देखो आपके प्रोनाउन में हो सकती है, वर्ब में हो सकती है, कोई प्रेपोजिशन है तो वहाँ हो सकती है, टेंस में हो सकती है, हेल्पिंग वर्ब में, मेन वर्ब में, कहीं भी कोई भी मिस्टेक हो सकती है। अगर आपने ध्यान दिया तो मैंने अभी यहाँ पार्ट्स ऑफ स्पीच के नाम बोले। पार्ट्स ऑफ स्पीच 8 होते हैं हमारे पास में, noun, pronoun, adjective, adverb, verb, preposition, interjection, conjunction, right. तो कहीं पे भी मिस्टेक हो सकती है और इसको हम लोग इंटीग्रेटेड ग्रामर बोलते हैं। टेंसेस की मिस्टेक हो सकती है, हेल्पिंग वर्ब करेक्ट लगाई है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के अकॉर्डिंगली या नहीं, वो मिस्टेक हो सकती है। तो आपको इंटीग्रेटेड ग्रामर पता होनी चाहिए। अब ये सेंटेंस क्या है, if I have money I would help you. अगर आपने कंडीशनल सेंटेंसेस पढ़े हैं तो हमारे पास में चार कंडीशनल सेंटेंसेस होते हैं, 0, 1, 2, 3। ये हमारा सेकंड कंडीशनल होगा अगर हम यहाँ वुड लगाएंगे तो, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे होना चाहिए वर्ब की सेकंड फॉर्म, मतलब हैव का, अ, सेकंड क्या होता है, पास्ट क्या होता है, हैड होता है। करेक्ट सेंटेंस होगा if I had money I would help you. ठीक है, अच्छा हैव यहाँ हम लोग लगाएंगे नहीं, इफ के हिसाब से कंडीशनल वो बन नहीं पाएगा, तो वुड है तो हम यहाँ हैड कर देंगे। If I had money I would help you. क्या आपका सेंटेंस सही था? कंडीशनल कितने होते हैं मैम? कंडीशनल बेटा आपके पास चार तरीके के होते हैं। होपफुली अगर इस एक्सरसाइज में चारों तरीके के कंडीशनल आई तो मैं आपको सिखा दूंगी, अदरवाइज एक सेपरेट वीडियो बना के बताऊंगी। चलो नेक्स्ट करते हैं। बताइए क्या आप इसमें, इसमें, अ, मिस्टेक ढूंढ पा रहे हैं? She is a faster runner, faster runner, she is a faster runner. तो अगर कोई फास्ट, सॉरी फास्टेस्ट रनर है, फास्टेस्ट क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया सुपरलेटिव, फास्टेस्ट, राइट। हमेशा सुपरलेटिव एडजेक्टिव के पहले क्या आता है, द आर्टिकल आता है, ए नहीं आता। करेक्शन क्या होगा, ए की जगह क्या हो जाएगा, the. That is the mistake. So if I had money is the first one, she is the fastest runner, the लगेगा आर्टिकल। तो हमें रूल याद हो जाना चाहिए, सुपरलेटिव एडजेक्टिव के पीछे द लगता है, उससे पहले द लगता है। A student is free to express their opinion. Mistake ढूंढ के बताएंगे अच्छे से। मैंने आपको बताया subject, pronoun, noun, helping verb, verb, preposition, कहीं पे भी मिस्टेक हो सकती है। ढूंढ के बताओ क्या मिस्टेक है। आप लोगों का काम है मिस्टेक को ढूंढना, मैं तो सिर्फ आपको समझाऊंगी चीज़ें, रूल्स बताऊंगी, मिस्टेक आप ढूंढेंगी। वैसे भी आपकी एक्सरसाइज है, 10 क्वेश्चंस होंगे, आपको मुझे बताना है आपका क्या स्कोर आया, अकॉर्डिंगली आगे की एक्सरसाइजेस करेंगे। A student is free to express his opinion. Student एक है बच्चों, ओके, और इसके हिसाब से जो पजेसिव प्रोनाउन आपको लगाना है वो लगेगा हिज ओपिनियन। स्टूडेंट्स लिखा होता तो देयर होता, तो a student is free to express his opinion. One is free to express one's opinion. A student is free to express his opinion. Clear हो गया? आगे बढ़ेंगे। Okay, one of the student in my class is not present today. एक बच्चा है मेरी क्लास में, जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनमें से एक। अब देखो हिंदी में बोलते भी मैंने करेक्शन कर दिया क्योंकि हम गलत बोल ही नहीं सकते। इंग्लिश में क्यों गलत बोलते हैं? हमारी मदर टंग नहीं है, हम बोल तो लेते हैं बट समझ नहीं पाते कि बोलना क्या चाह रहे हैं। One of the student, student मतलब एक नहीं, हमारे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे तब जाके हम उसमें से वन चूज कर पाएंगे ना। So one of the students होना चाहिए, वन ऑफ द स्टूडेंट नहीं होना चाहिए। करेक्शन क्या है? वन ऑफ द स्टूडेंट्स। तो नाउन की गलती थी, स्टूडेंट सिंगुलर लिखा हुआ था, आपको प्लूरल करना था। One of the students, one of my friends, one of the books, one of the teachers, अगर आप वन चूज कर रहे हैं तो ऑफ द बहुत सारे में से चूज करना पड़ेगा आपको। तो ये आपका रूल है, आपको आना चाहिए। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन आप सॉल्व करके देंगे मुझे। क्वेश्चन क्या है? If you study more your English would get better. Okay, तो अगर तुम ज़्यादा पढ़ोगे तो तुम्हारी इंग्लिश अच्छी हो जाएगी, ये आपका सेंटेंस है। बताइए, अगर तुम ज़्यादा पढ़ते हो, अगर तुम ऐसा करते हो, ये बोल रहे हैं आपको, तो ऐसा हो जाएगा। तो ऐसे में आपको क्या लगाना है? ये है आपका फर्स्ट कंडीशनल। ये जो था ना, ये आपका सेकंड कंडीशनल था बच्चों, और ये आपका फर्स्ट कंडीशनल बनाने की ज़रूरत है। तो अगर तुम ऐसा करते हो तो क्या होगा, ये कंडीशंस होती हैं। अगर तुम ऐसा करते हो, your English will get better, not would get better. Okay, that would be the correction. Your English will get better. Would कब लगता है? जब हेड होगा तब। सेकेंड फॉर्म होती है तो वुड लगता है, फर्स्ट फॉर्म होती है तो वुड विल लगता है। इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। दो कन, देखो दो कंडीशनल मैंने आपको करा दिए यहाँ पर, ठीक है। तो कर पाए आप लोग कि नहीं मुझे बताना। और नंबर टेन में से टेन टोटल हम लोग अभी देखेंगे। How could she blame you and he for the accident. Sentence देखेंगे अच्छे से और समझने की कोशिश करेंगे करेक्शन हम लोग कहाँ कर सकते हैं। जल्दी से बताएंगे। How could she blame you and he for the accident. वो ही और यू की बात हो रही है। क्या ये यहाँ सब्जेक्ट है, क्या ये यहाँ ऑब्जेक्ट है? इतना ही आपने पता लगा लिया तो आपका आंसर हो जाएगा। हाउ कुड शी हमारा यहाँ सब्जेक्ट है बच्चों, शी हमारा क्या है यहाँ पर? सब्जेक्ट है। तो ऑब्जेक्ट कहाँ होने चाहिए? यहाँ पर। ब्लेम वर्ब हो गई, तो देखो वर्ब के इधर सब्जेक्ट होता है, वर्ब के इधर ऑब्जेक्ट होता है, सबको पता है। तो ये भी ऑब्जेक्ट है तो ये भी ऑब्जेक्ट होना चाहिए। अब ही हमारा ऑब्जेक्ट कैसे है? ही तो सब्जेक्टिव प्रोनाउन है, आपको आते हैं ना सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन। तो ही हमारा सब्जेक्टिव प्रोनाउन है, हमें इसको ऑब्जेक्टिव कन्वर्ट करना पड़ेगा। So the sentence would be how could she blame you and him for the accident. कर पाए? चलो नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस आप लोगों के सामने आ रहा है, बताइए क्या हम इसको सॉल्व कर पाएंगे। He is independent from his parents. Sentence में subject, verb, pronoun, helping verb के अलावा और भी मिस्टेक्स होती हैं, प्रेपोजिशन, कंजक्शन, ढूंढ के बताइए कुछ है क्या। He is independent from his parents नहीं बोलते हैं, ऑफ हिज पेरेंट्स बोलते हैं। So he is independent of his parents, that is the correction. Preposition आपको यहाँ सीखनी होगी, फिक्स्ड प्रेपोजिशन थी। He didn't accepted my request on Instagram, he didn't accepted my request on Instagram, did not accepted. कई बार आपने देखा होगा लोगों को ऐसे बोलते हुए डिड नॉट एक्सेप्टेड। देखो आपको ना मैं लास्ट में इसका स्क्रीनशॉट लेने बोलूँगी, इसीलिए मैं यहाँ पे सफाई से लिख रही हूँ ताकि आप इनको अच्छे से बाद में भी समझ सकें। सो फ्रॉम की जगह यहाँ पे ऑफ हो जाएगा, आंसर मैं यहाँ लिख रही हूँ, ठीक है। ओके, ही डिडंट एक्सेप्टेड, देखो डिड नॉट ऑलरेडी वर्ब की सेकेंड फॉर्म होती है, और जब हम डिड ऑलरेडी लिख चुके हैं तो यहाँ हम एक्सेप्टेड नहीं लिखेंगे, ओनली एक्सेप्ट लिखेंगे, मतलब कि वर्ब की first form. That is the correction बच्चों। He did not accept my request on Instagram. तो रूल क्या है, डिड के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है और इन्होंने सेकंड लगा दी थी, ये हमारी टेंस की गलती थी यहाँ पर। नेक्स्ट सॉल्व करेंगे। After he had finished his performance he would go to the party. अपनी पनिश, अपनी परफॉर्मेंस ख़त्म करने के बाद में वो पार्टी में जाएगा, जा चुका था एक्चुअली, पास्ट चल रहा है सब कुछ। ओके, तो सेंटेंस ही गलत है ये। सेंटेंस में आपको करेक्ट कॉम्बिनेशन ऑफ टेंसेस बनाना ज़रूरी है। अगर मैं बोल रही हूँ ही हैड फिनिश्ड, मतलब कि ये मेरा क्या है, पास्ट परफेक्ट है। So if he had finished his performance, after मत लिखो यहाँ, इफ लिखो, आप बनाओ। If he had finished his performance he would have gone, would be the correction. अब ये मेरा बन जाता है बच्चों थर्ड कंडीशनल। फर्स्ट ये था, सेकंड ये था, थर्ड ये है। आफ्टर की जगह इसको इफ कर लेना, कंडीशनल बना देते हैं इसको, ठीक है। So if he had finished his performance he would have gone to the party, would have gone to the party, that would be the correction. तीनों कंडीशनल्स को याद कर लीजिए, पेपर में बहुत बार पूछे जाते हैं। फर्स्ट कंडीशनल में वर्ब की first form study and will होगा। सेकंड कंडीशनल में हैड, ओनली हैड, ये वाले हैड और ये वाले हैड में डिफरेंस है। ये कौन सा हैड है, ये वर्ब की सेकंड फॉर्म वाला हैड है, हैव का हैड, क्योंकि कोई वर्ब नहीं है यहाँ पे, दिखाई दे रही है आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं, इस वाले में वर्ब की थर्ड फॉर्म साथ में है, हैड फिनिश। तो यहाँ पे हम हैड की जगह इफ आई बिकेम भी लिख सकते थे, if I became rich I would help you, ठीक है, ये भी सही है। तो हैड का मतलब हो गया वर्ब की फर्स्ट फॉर्म की सेकंड फॉर्म हैड, हैव होना वाला हैव, पजेस करने वाला, ये हेल्पिंग वर्ब वाला हैव है, हैव हैड है, ध्यान रखना दोनों में डिफरेंस है। तो ये बिकेम के हिसाब से याद कर लो, अगर सेकंड फॉर्म होगी तो वुड लगेगा, फर्स्ट फॉर्म होगी कहाँ गया ये रहा, तो विल लगेगा, और हैड फिनिश्ड मतलब हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी तो would have gone, would have verb की थर्ड फॉर्म लगेगा। याद हो गया? ये आपको कॉम्बिनेशन पता होना चाहिए अगर आप ऐसे सेंटेंसेस को सॉल्व करना चाहते हैं। Last question, the pizza was dividing between two friends. कोई गलती मिल रही है तो बताओ, नहीं मिल रही है तो फिर मैं बताऊंगी। <laughs> हाँ जी, तो कुछ मिस्टेक मिली है आप लोगों को? क्या मिस्टेक दिख रही है यहाँ पे? द पिज्जा वॉज डिवाइडिंग, क्या दिख रहा है मैडम? वॉज और is am are was verb के साथ तो डिवाइडिंग ही आता है, तो हेल्पिंग वर्ब तो सही है, मेन वर्ब भी हमें I N जी वाली सही लग रही है, तो मिस्टेक कहाँ है मैम? मिस्टेक बेटा यहीं पर है, वॉज डिवाइडिंग इज रॉन्ग। ये एक पैसिव सेंटेंस है बच्चों। कैसा सेंटेंस है ये, जल्दी बताएंगे। पैसिव, पैसिव सेंटेंसेस में क्या होता है, कोई काम खुद से नहीं होता, करवाया जाता है, ओके, या कोई करता है उस काम को, मतलब पिज़्ज़ा खुद से डिवाइड नहीं हो जाएगा ना, कोई करेगा। So pizza was divided by someone, so pizza was divided. अच्छा डिवाइडेड क्यों लगा रहे हैं मैम? बेटा ध्यान रखना, हमेशा जब भी आप पैसिव सेंटेंस की बात करेंगे वर्ब की थर्ड फॉर्म ही आएगी, चाहे जो हो जाए, चाहे यहाँ इज हो, वॉज हो, हैड हो, हैव हो, विल हो, शैल हो, जो भी कुछ हो, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म में ही कन्वर्ट होगा। ये आपको आना चाहिए। ऑलराइट, तो हमने अभी क्या किया, टेन क्वेश्चन सॉल्व करे हैं और मैंने आपसे कहा था आप मुझे बताएंगे इन टेन क्वेश्चंस में आपके कितने नंबर आए। बताइए फटाफट से आपके कितने नंबर आए, how many marks did you get. जल्दी से दो मिनट का वेट लूँगी और आप लोगों का आ, आंसर का वेट करूंगी। आप लोग मुझे बताने वाले हैं कितने कितने नंबर आए। दस में से दस आए हैं तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि इसी तरीके के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएंगे, और अगर नहीं आए हैं तो बेटा <laughs> प्रैक्टिस करनी बहुत ज़रूरी है। एनीवे, अब मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ आ, कुछ ऐसे रूल्स जो आपको हेल्प करेंगे इस तरीके की पैराग्राफ एडिटिंग सॉल्व करने में। तो देखो, जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि किसी भी काम को करना है तो पूरे प्रिपेयर्ड होके करो, सेम केस यहाँ है। अगर आप पैराग्राफ एडिटिंग सॉल्व करना चाहते हैं तो पूरा प्रिपेयर होके आपको सॉल्व करना पड़ेगा। मतलब कि आपके रूल्स क्लियर होने चाहिए माइंड में कि अगर मेरे सामने कोई सेंटेंस आया तो मुझे कहाँ फोकस करना है, क्या देखना है। ओके, तो आप देखोगे ना जनरली आपको पैराग्राफ एडिटिंग की बहुत ज़्यादा अच्छी वीडियोस या एक्सरसाइजेज नहीं मिलेंगी, क्योंकि बहुत वास्ट सिलेबस है। वास्ट से मेरा मतलब हो गया काफ़ी कुछ है। इंटीग्रेटेड ग्रामर जब मैंने बोल दिया तो इसका मतलब हो गया पूरी ग्रामर, मतलब ग्रामर का कोई भी ऐसा टॉपिक, जैसे मैंने कंडीशनल सिखाया, सुपरलेटिव डिग्री बताई, अभी आपको कोई नहीं पढ़ाता ना, लेकिन एक्सरसाइज में आ गया, ये सब कुछ वैलिड है। तो मैंने आपसे क्या कहा, जब आपके सामने कोई आर्टिकल आया, न्यूज़पेपर आया, कोई पैराग्राफ आया, आपसे क्या बोला जाएगा, भाई इसको एडिट करके दो। मतलब आप एडिटर हैं और आप इसमें जितनी भी मिस्टेक्स सब निकाल के दीजिए, कोई मिस्टेक बचनी नहीं चाहिए। जब ये प्रिंट को जाएगी बुक, इसमें कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। आपका काम है एक एक छोटे छोटे ग्रामेटिकल एरर ढूंढना। समझ रहे हो कितना बड़ा काम है? वही वही करना है, यहाँ पे भी वही करना है। तो वो सारी चीज़ें अब हम ऐसे सोचें कि भैया आप सब कुछ आना चाहिए तो टेंथ में तो वो पॉसिबल नहीं है। इसीलिए प्रीवियस ईयर को क्वेश्चन के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को देखते हुए, आपके सैम्पल पेपर्स को देखते हुए मैंने क्या किया है, एक लिस्ट बनाई है कुछ चीज़ों की, कुछ पॉइंट्स की जो आपके काम में आ सकते हैं बच्चों। ओके, तो कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं यहाँ आपको एक बार लिख के दे देती हूँ, जिन पे आपको क्या करना है, फोकस करना है। सो टोटल एट पॉइंट्स यहाँ मैंने आपको दिखाए। अब इन्हीं एट पॉइंट्स में हमको बार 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 मिस्टेक ढूंढनी है, ओके, और उसको रेक्टिफाई करना है। कहाँ पे करेंगे, कैसे करेंगे, वो आपको निधि मैम बताएंगी। सबसे पहले आपको मिस्टेक जो मिलेगी वो टेंस में मिलेगी। आपने देखा था एक सेंटेंस डिड नॉट वाला, वहाँ पे क्या लिखा हुआ था, डिड नॉट एक्सेप्टेड, याद है आपको? पर आपको ध्यान रखना है कि किसी भी सेंटेंस में जब डिड नॉट आता है तो एक्सेप्टेड नहीं लिख सकते, आपको एक्सेप्ट ही लिखना पड़ेगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो आपको सारे टेंसेस पता होने चाहिए, present, past, future, indefinite, continuous, perfect, perfect continuous, सारे टेंसेस आपके पास में होने चाहिए बच्चों, आपको याद होने चाहिए। करेक्ट टेंस लगाना बहुत ज़रूरी है। इसका एक और पॉइंट बताती हूँ आपको।
कॉम्बिनेशन ऑफ टेंसेस ज़रूर सीख के रखिए। कॉम्बिनेशन ऑफ टेंसेस, अगर आपने कॉम्बिनेशन ऑफ टेंसेस की वीडियो नहीं देखी है तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगी आप लोग जाइए, एक मेरी कॉम्बिनेशन की ऑफ टेंसेस की वीडियो आपको मिलेगी जिसमें मैं आप लोगों को कितने दस कॉम्बिनेशन सिखाती हूँ। इसमें से तीन कॉम्बिनेशन अभी आप कर चुके हो। कंडीशनल के तीन कॉम्बिनेशन सिखाए थे ना कि फर्स्ट फॉर्म होगी तो विल लगाना, सेकंड फॉर्म होगी तो वुड लगाना, हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी तो वुड हैव थर्ड फॉर्म लगाना। ऐसे ही टेंसेस के भी कुछ कॉम्बिनेशन होते हैं, टोटल मैं दस सिखाती हूँ। अगर आपने वो नहीं की है वीडियो तो देख लेना और टेंसेस ज़रूर सीख लेना, ये वाले कॉम्बिनेशन वाले। बाकी तो आपको आना ही चाहिए, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि पेपर में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। तो दो इंपॉर्टेंट चीज़ें टेंसेस की मैंने आपको बताई। सेकेंडली प्रोनाउन वाला, अब देखो प्रोनाउन की मिस्टेक आप कैसे ढूंढते हो। आपने नोटिस किया अभी अभी मैंने आपको बताया था कि आपको सब्जेक्टिव प्रोनाउन पता होने चाहिए बच्चों, ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन भी पता होने चाहिए। सेंटेंस में हो क्या रहा था, ऑब्जेक्ट की जगह पर सब्जेक्टिव प्रोनाउन लिखा हुआ था। याद है कौन सा सेंटेंस था? देखते हैं, चलो फिर से देखते हैं कौन सा वाला सेंटेंस था। आ, हाँ यहाँ दिख जाएगा ना, ये देखो कौन सा सेंटेंस था। आ, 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 ये रहा, how could she blame you and he. देखा आपने, यू एंड ही। अब ही तो ऑब्वियसली नहीं लगाएंगे, हिम लगाएंगे, तो प्रोनाउन की यहाँ पे मिस्टेक थी, नोटिस किया आपने। तो इस तरीके से आपको प्रोनाउन की मिस्टेक भी सॉल्व करनी होगी। तो हमको पता होना चाहिए बेटा हमारे पास में सब्जेक्टिव प्रोनाउन भी होते हैं और ऑब्जेक्टिव भी होते हैं। जैसे कि I we you they he she it subjective pronoun हो गए, I we you they he she it. I का मी, वी का अस, यू का यू, दे का them, I we you they he, he का हिम, शी का हर। ये हमें पता होनी चाहिए। तो कहाँ सब्जेक्टिव लगेंगे, कहाँ ऑब्जेक्टिव लगेंगे, ये हमारा मेन काम होता है। मैंने आपको एक हिंट दी थी, वर्ब के इधर सब्जेक्ट होता है, उधर ऑब्जेक्ट होता है। <laughs> लिख देती हूँ, वर्ब के इधर सब्जेक्ट होता है, इधर ऑब्जेक्ट होता है, तो इधर सब्जेक्टिव प्रोनाउन होने चाहिए, ठीक है। चलो इसके बाद में सब्जेक्ट एंड वर्ब एग्रीमेंट की एक्सरसाइजेस, जहां पे हम लोग मोस्टली पता है क्या देखते हैं, सब्जेक्ट और वर्ब का कॉन्कॉर्ड एग्रीमेंट देखते हैं। सिंगुलर है कोई वर्ब या फिर प्लूरल है कोई वर्ब, ये देखते हैं। सब्जेक्ट सिंगुलर था तो वर्ब भी सिंगुलर होगी, सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल होगी। ये चीज़ हमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंटली देखनी होती है। जैसे वन ऑफ द स्टूडेंट्स, वहाँ पे भी सब्जेक्ट का ही काम था, एक स्टूडेंट में से हमको नाउन करेक्ट ढूंढना था, सब्जेक्ट सही ढूंढना था, तो सब्जेक्ट वर्ब का आपको आना चाहिए। प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशन में आपको क्या पढ़ना है बच्चों, फिक्स्ड प्रेपोजिशन कुछ हैं जो पढ़ के जाइएगा, जो आपके बड़ी काम की आएंगी, ठीक है। मैं जो आपको अभी बता रही हूँ ना यहाँ पे सारी चीज़ें, ये वो हैं जो बार बार एग्जाम में पूछी जाती हैं। मैंने नोटिस किया सेंटेंसेस को जो एग्जाम में आ रहे हैं, मैंने देखा कि बार बार यही पूछा जा रहा है। कभी टेंस की गलती है, कहीं प्रोनाउन की गलती है, कहीं सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की गलती है, कहीं प्रपोजिशन की। प्रपोजिशन में कौन से फिक्स्ड प्रपोजिशन, मतलब कि कुछ ऐसे प्रपोजिशन जो उसके बाद आएंगे ही आएंगे, है ना। Suffering from fever, fever from एक आपका ऐसा हो गया, द The ring is made of gold, तो मेड के आगे ऑफ लगेगा, विद नहीं आएगा, right. Um, she is junior to me, junior के आगे टू आएगा। I prefer coffee to tea, then नहीं लगाएंगे, टू लगाएंगे। ये सारे रूल्स, ये जो सारे सेंटेंसेस मैं बता रही हूँ ना, ये फिक्स्ड प्रीपोजिशन के हैं। आपको किसी भी ओलंपियाड के एग्जाम में, कोई भी एंट्रेंस एग्जाम में ये पूछे जाएंगे और आपको आंसर करना पड़ेगा, तो इस तरीके के आपको याद होने चाहिए। कहाँ मिलेगी फिक्स प्रीपोजिशन की, कभी करा दूंगी मैं भी आपको, अदरवाइज आप यूट्यूब पे, अ, गूगल करो, आपको मिल जाएगा। होमोफोन्स की मिस्टेक बहुत ज़्यादा आती है बच्चों, तो कभी-कभी in fact board, main board exam में होमोफोन की मिस्टेक आई थी। होमोफोन क्या होते हैं? दो ऐसे वर्ड्स जिनकी स्पेलिंग डिफरेंट होंगी लेकिन वो सुनने में देखने में सेम होंगे, मीनिंग ऑफ कोर्स उनके डिफरेंट ही होंगे, राइट। तो, अ, देखने में एक से लगते हैं, स्पेलिंग मिस्टेक होती है, तो आपको करेक्ट स्पेलिंग लिखनी होती है। जैसे कि देयर एंड देयर, एक होता है देयर प्लेस वाला, हियर का देयर है ना, और दूसरा जो देयर होता है T H E I R, ये कौन सा होता है? पजेसिव केस, प्रोनाउन वाला। तो आपको दोनों देयर में डिफरेंस पता होना चाहिए। जब प्रोनाउन वाला लगाएंगे ना, दिस इज देयर पेन, तो ये वाला देयर लगेगा, और जब आप बोलोगे शी स्टैंडिंग देयर, तो ये वाला देयर लगेगा। वेदर और वेदर, रिपोर्टेड स्पीच सिखाती हूँ तो वेदर की स्पेलिंग याद कराती हूँ, एक वेदर मौसम वाला होता है, दोनों में मिस्टेक होती है, आपको पता होना चाहिए कौन सा लगाना है। बहुत सारे week and weak, accept and accept, कितने सारे प्रीपोजिशन हैं, तो करेक्शन आपको आने चाहिए, करेक्ट वर्ड आपको यूज़ करना है। सॉरी, होमोफोन्स, प्रीपोजिशन नहीं, homophones. Modal verb is one of the important topic बच्चों। आपके एग्जाम में कुछ और पूछा जाए ना पूछा जाए, मॉडल वर्ब से एक आ, आ, मिस्टेक ज़रूर आपकी एरर एडिटिंग में आती है। तो मॉडल वर्ब्स आपने सारे पढ़ लिए हैं कि नहीं वो बताइएगा, है ना। चलो आपको एक अभी एग्जाम्पल पूछती हूँ, मुझे बताना आपको इसका आंसर आता है कि नहीं। बताइए। डैश ब्लेस यू, अरे God, dash God bless you, क्या लगाओगे यहाँ पे? डैश गॉड ब्लेस यू, क्या लगाओगे यहाँ पे? मे गॉड ब्लेस यू, क्या है मे? मॉडल वर्ब है, हमको आनी चाहिए थी ना, हमको मॉडल वर्ब पता होनी चाहिए। मॉडल वर्ब में ऑलरेडी आपको बहुत बार करा चुकी हूँ, वीडियो आपको मिल जाएगी, सॉल्व करिएगा। आर्टिकल ए एन द इन्हीं में ही आता है, वैसे तो डिटर्मिनर भी आते हैं बे-, बेटा, लेकिन एटलीस्ट आपको इतना आना चाहिए कि आप ए एन द को सॉल्व कर पाएँ। जैसे अभी अभी मैंने आपको एक चीज़ सिखाई थी, सुपरलेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव से पहले ए आता है, एन आ, द आता है, याद है ना आप लोग को? अभी अभी हम लोगों ने सॉल्व किया था सुपरलेटिव डिग्री से पहले, तो वो हमें पता होना चाहिए। तो कुछ कुछ चीज़ें हैं जो अगर आपको आती हैं करनी तो आपके लिए सॉल्व करना ईजी हो जाएगा। कंजक्शंस हमको सारे पता होने चाहिए जो हमारे पेपर में आ सकते हैं। इफ़ हो गया, दैट हो गया, और हो गया, एंड हो गया, ईदर और, नीदर नॉर, बहुत सारे हैं। कुछ तो मैंने आपको सब्जेक्ट एंड वर्ब एग्रीमेंट में कंजक्शन सिखाए हैं, ज़रूर कर लेना। रूल नंबर थ्री एंड फोर है शायद, थ्री फोर फाइव, ज़रूर कर लेना। और कंजक्शंस बाकी के आपको, अ, रिपोर्टेड स्पीच में सिखाएं, सारे कंजक्शन सही कहाँ पे लगेगा, कौन सा लगेगा। तो कभी-कभी पता है क्या लिखा होता है, अम, राम और Shyam are my best friends, Ram and Shyam होना चाहिए था, है ना। तो हम चॉइस थोड़ी, तो जहाँ चॉइस हो वहाँ आर लगे और लगेगा, जहाँ चॉइस नहीं है वहाँ एंड लगेगा। अकॉर्डिंगली कंजंक्शन की एक्सरसाइजेज रहेंगी। बताने का जो मेन पर्पस था वो ये था कि यहाँ आपको मिस्टेक ढूंढनी है, अंधेरे में तीर नहीं मारना है, यहाँ आपको मिस्टेक ढूंढनी है, इन्हीं में से कहीं पे एक मिस्टेक आपको मिल जाएगी। क्लियर हो गया। अब जो एक्सरसाइज सॉल्व करके दी थी ना आप लोगों को, देखो मैं आपको फिर से दिखा रही हूँ, ये देखो ये एक्सरसाइज थी जो हमने अभी अभी सॉल्व की थी। आप नोटिस कर, नोटिस करेंगे कि यहाँ पे आपको कहाँ कहाँ करेक्शन मिले हैं। कंडीशनल एरर मिला था कंडीशनल सेंटेंस का, ये आपका आर्टिकल वाला था जहाँ द लगना था, स्टूडेंट वाला इसमें एडजेक्टिव की मिस्टेक थी, मतलब basically pronoun. One of the student वाले में आपको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की मिस्टेक मिली, इसमें आपको कंडीशनल सेंटेंस की मिस्टेक मिली, how could she blame me and you pronoun की मिस्टेक मिली, he is independent from preposition की मिस्टेक मिली, ही डिडंट एक्सेप्ट टेंस की मिस्टेक मिली, आफ्टर ही हैड फिनिश्ड फिर से टेंस की मिस्टेक थी इसमें, the pizza was divided passive tense की मिस्टेक थी इसमें। तो वही चीज़ें हैं लॉट फेयर के जो आपसे बार बार पूछी जाएंगी। आई होप आप समझ गए होंगे कि कहाँ आपको ढूंढना है मिस्टेक को जब भी आपके सामने कोई भी एरर एडिटिंग का क्वेश्चन आएगा। क्लियर है? आ रहा है मज़ा सॉल्व करते टाइम? अगर हाँ तो मुझे बताना। और अब हम करेंगे एक exercise solve. Ready everyone? Exercise to solve. देखो ये कुछ एक्सरसाइज है जो आपके सामने मैंने दी है। इस तरीके की एक्सरसाइजेज आया करती थी एक दो साल पहले। अब सीबीएसई सीधे सीधे बारह सेंटेंसेस लिख के देता है बारह नंबर की, जिसमें से दस आपको करने होते हैं। पहले ऐसे आता था और ये ना दो नंबर का तीन नंबर का ऐसे आता था। अगर तीन लिखे तो तीन नंबर मिलेंगे, कभी दो नंबर का आएगा तो दो मिलेंगे, और आपको टोटल इसको सॉल्व करना रहता था। अब सिनारियो चेंज हो गया, बट एडिटिंग तो एडिटिंग है, आप इसमें भी कर सकते हैं। बताइए, the festivals forms an auspicious day for everyone. इसमें होता क्या था, यहाँ से लेके यहाँ तक एक मिस्टेक होगी ए, यहाँ से लेके यहाँ तक एक मिस्टेक होगी बी, और यहाँ से लेके यहाँ तक एक मिस्टेक होगी सी, दैट्स इट। और इस लाइन में कोई मिस्टेक नहीं है क्योंकि इसके आगे कोई फिल इन द ब्लैंक नहीं लगा हुआ है। तो आपको बेसिकली इसमें तीन मिस्टेक ढूंढनी है, हर लाइन में एक। जैसे मैंने बोला द फेस्टिवल्स फॉर्म, अब या तो आप इसको फेस्टिवल्स करिए या तो आप इसको फॉर्म्स करिए, फॉर्म करिए, तो दोनों में से एक मिस्टेक आपको ढूंढनी पड़ेगी। अब आप बोलोगे मैडम क्या करें, तो बेटा उसके लिए आगे और पढ़ लो, क्या पता कुछ मिल जाए। Few celebrations are prevalent on every society, prevalent on every society, in every society and communities. We celebrated festivals mainly to propagate, celebrated. अब देखो, अब आप इसको फिर से सॉल्व करना शुरू करेंगे ना तो आपको समझ आएगा। द फेस्टिवल्स नहीं बोलेंगे, द फेस्टिवल है ना। The festival forms an auspicious day for everyone. Few festivals form, अच्छा ठीक है, तो हम ये हटा देंगे। The festivals form an auspicious day for everyone. Few celebrations are prevalent in our society, every society and communities. We celebrate, not celebrated, celebrate, क्यों? क्योंकि ये यहाँ से प्रेजेंट में चल रहा था। आपने देखा फॉर्म, फॉर्म्स, हमने भी इसको फॉर्म किया तो ये भी फॉर्म प्रेजेंट में ही चलेगा, सेलिब्रेट, तो हम सेलिब्रेटेड नहीं करेंगे, बाकी का सही था। तो तीन मिस्टेक मिल गई हमको। पहली मिस्टेक क्या थी? पहली मिस्टेक थी फॉर्म, दूसरी मिस्टेक थी इन, तीसरी मिस्टेक थी सेलिब्रेट। सॉल्व कर पाए आप लोग मेरे साथ में इसको? इस तरीके से आपको रिपोर्टेड स्पीच सॉल्व करनी होती थी। नेक्स्ट वाला जो है वो आपके लिए है, सॉल्व करेंगे इसको। होमवर्क में मैं आपको दे रही हूँ, ये जो चैट सेक्शन है जिसको आप देख रहे हैं वहाँ आप सॉल्व करके देंगे। A B C D E F, हर आंसर आधे नंबर का है, तो टोटल जो है वो आपको तीन नंबर मिलेंगे अगर आपने ये सॉल्व किया तो। मानिएगा ये आपको एग्जाम का क्वेश्चन है और आपको ये मुझे सॉल्व करके देना है। हर लाइन को ध्यान से पढ़िए, A B C D E F करके मुझे सारे आंसर कमेंट सेक्शन में देना। अगर आप इसका आंसर कर पाए तो मैं समझ जाऊंगी कि आप एरर एडिटिंग मेरे साथ सॉल्व करने के लिए पूरी तरीके से तैयार हैं बच्चों, ठीक है। सो आई होप आपको एरर एडिटिंग की एक्सरसाइजेस समझ आ गई होंगी। ये लो मैं स्क्रीन से हट जाती हूँ। अच्छा यहाँ पहले ढूंढ तो लो फिर ही तो लिखोगे, तो <laughs> सॉल्व करना इसको और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। मैं वेट करूँगी आप लोगों के आंसर का। That is it in today, today's video, and, uh, I will meet you in the next video. Bye everyone and take care.